जमानत मिलने के बाद भी Sachin और सीमा की जिंदगी बहुत आसान फिलहाल दिखाई नहीं पड़ रही है। अच्छी बात सिर्फ इतनी है कि सीमा का लगातार ये कहना है कि वो यहीं भारत में ही Sachin के साथ रहना चाहती है, जिसकी इजाज़त कोर्ट ने दे दी है। सीमा और Sachin Sachin के रबपुरा वाले घर में रह रहे हैं, लेकिन हर वक्त उन पर पुलिस की निगरानी है। दोनों बिना पुलिस को बताए कहीं जा भी नहीं सकते और दोनों को अगर मूवमेंट करना होगा तो उसके पहले पुलिस को इन्फॉर्म करना होगा। जमानत मिल गई है, लेकिन सीमा के खिलाफ पुलिस की जांच अभी भी जारी है। सीमा के कई सारे दस्तावेज दूसरी एजेंसीज को भी भेजे गए हैं और बड़ी बात यह है कि कहा जा रहा है सूत्रों के हवाले से कि जिस वक्त सीमा को पुलिस ने बरामद किया था और सीमा का फोन बरामद किया था, उसका फोन टूटा हुआ था। अब पुलिस ने उस फोन को ठीक कराया है, उस फोन के डेटा रिकवरी की कोशिश की जा रही है, उसे खंगालने की कोशिश की जा रही है। अगर उस फोन से कुछ भी संदिग्ध मिलता है तो ये सीमा और Sachin के लिए मुश्किल भरा पल होगा। लेकिन फिलहाल उस फोन के अंदर क्या कुछ है ये अभी तक सामने नहीं आ पाया है। पुलिस की आगे की इन्वेस्टिगेशन काफी हद तक अब इसी फोन के डेटा पर निर्भर करती है।